UPSC Civil Services Examination, इस एग्जामिनेशन को क्रैक करना इस देश के लाखों करोड़ों लोगों का सपना होता है। लेकिन इस सपने में रियलिटी ये भी है कि जो लाखों लोग एग्जामिनेशन देते हैं उसमें सिलेक्शन 0.1% लोगों से भी कम लोगों का होता है और 99.9% लोग सेलेक्ट नहीं हो पाते। लेकिन एक रियलिटी ये भी है कि जो 0.1% लोग सेलेक्ट हो रहे हैं, सिलेक्शन तो आखिरकार हो रहा है ना उनका। यानी कि कोई ऐसी चीज है जो वो सेलेक्टेड कैंडिडेट इस तरह से कर रहे हैं जो आप नहीं कर रहे हैं। आपने कहावत तो सुनी होगी, winners don't do anything different, they just do the same thing differently. तो ऐसी कौन सी चीज है जो वो अलग कर रहे हैं, ऐसी कौन सी स्ट्रैटेजी है उनके पास, ऐसा कौन सा पढ़ाई का तरीका है उनके पास, ऐसा कौन सा रामबाण मिल गया है उन्हें, ऐसा कौन सा ब्रह्मास्त्र है उनके पास जिसकी वजह से वो इनिशियल लेवल पे ही फर्स्ट सेकंड थर्ड अटेम्प्ट में ही अपनी एग्जामिनेशन क्रैक कर लेते हैं। और आप एग्जामिनेशन क्रैक करने से इस वक्त बहुत ज्यादा दूर तो हैं ही, लेकिन इस एग्जामिनेशन को समझ भी नहीं पा रहे हैं। इन सारे के सारे सवालों का आखिर में जवाब क्या है? Hello everyone, welcome to IAS Origin. This is Anubhav Deepani, faculty at IAS Origin. इन सभी सवालों का जवाब आज हम लोग इस वीडियो में समझने की कोशिश करेंगे और आपके जितने भी डाउट्स हैं इस एग्जामिनेशन से रिलेटेड, जितनी भी कंफ्यूजन्स हैं, कॉम्प्लिकेशंस हैं, आने वाले 15 से 20 मिनट में सारी की सारी कंफ्यूजन एक साथ दूर हो जाएगी। देखिए, इस एग्जामिनेशन के लिए सबसे ज्यादा इंपॉर्टेंट यह है कि आप इस एग्जामिनेशन के पैटर्न और सिलेबस को समझने की कोशिश करिए। प्रीलिम्स तो पूरी तरीके से क्वालिफाई होता ही है, लेकिन आपका इस एग्जामिनेशन में सिलेक्शन होगा या नहीं होगा वो आपके इंटरव्यू पे डिपेंड नहीं करता, बल्कि आपकी मेंस एग्जामिनेशन पे डिपेंड करता है। क्योंकि आपकी मेंस एग्जामिनेशन 1750 मार्क्स की होती है और इंटरव्यू सिर्फ 275 मार्क्स का, और इन दोनों मार्क्स को ऐड करके 2025 मार्क्स में से आपकी फाइनल कट ऑफ लिस्ट निकलती है और पता चलता है कि इस साल आप आईएएस ऑफिसर बने हैं या फिर आपको अगले साल फिर से प्रीलिम्स एग्जामिनेशन में बैठना है। So it is not the interview which will make you an IAS officer. It is actually the mains examination which will make you an IAS officer. दूसरी सबसे ज्यादा इंपॉर्टेंट चीज, आपको इस एग्जामिनेशन का सिलेबस माइक्रो नैनो लेवल पे जबान पे रटा हुआ होना चाहिए, आपकी फिंगर टिप्स पे होना चाहिए। कौन सा टॉपिक किस सब्जेक्ट का है, कितने गहरे सवाल पूछे जाते हैं उससे, कौन सा टॉपिक कितना ज्यादा करंट अफेयर में है और कौन सा सब्जेक्ट कौन से जीएस के पेपर में आता है। जब तक आपको सिलेबस याद नहीं होगा इस एग्जामिनेशन का, आप कितनी भी पढ़ाई कर लीजिए, आप ऑर्गेनाइज्ड तरीके से उस चीज को कभी समझ नहीं पाएंगे। तो इस एग्जामिनेशन को क्रैक करने की आखिर एक परफेक्ट स्ट्रैटेजी क्या है और उसके लिए आपको करना क्या होगा, स्टेप बाय स्टेप क्रोनोलॉजिकली सारी चीजें समझते हैं। सबसे पहली चीज, जब एक बार आप इस सिलेबस को और पैटर्न को समझ जाते हैं तो आपको अपनी नींव को मजबूत करना पड़ेगा, यानी कि आपको एनसीईआरटीज पे सबसे ज्यादा फोकस करना पड़ेगा। लोग इस एग्जामिनेशन की तैयारी बस एडवांस बुक पढ़ने से ही शुरू कर देते हैं, अपने किसी सीनियर के नोट्स उठा लेते हैं या फिर किसी दिल्ली जाकर किसी भी एक कोचिंग को ज्वाइन कर लेते हैं और जो वो पढ़ा रहा है सामने वाला बंदा उस पर आंख बंद करके भरोसा करते हैं और उसी के रास्ते पर चलते जाते हैं और पांच साल बाद आपको रिजल्ट हाथ में नहीं आता। तो आपको अपनी स्ट्रैटेजी अपने तरीके से बनानी पड़ेगी जिसमें यह वीडियो आपकी मदद करेगा। सबसे पहले आपको एनसीईआरटीज पढ़नी है, वो भी डिटेल में, जिसमें आपको सिक्स टू ट्वेल्थ की पॉलिटी, सिक्स टू ट्वेल्थ की हिस्ट्री, सिक्स टू ट्वेल्थ की ज्योग्राफी, सिक्स टू टेंथ की साइंस एंड टेक्नोलॉजी, इलेवेंथ और ट्वेल्थ का art and culture and eleventh और ट्वेल्थ की इंडियन सोसाइटी। और हिस्ट्री को और डेप्थ में अगर आप ले, ले जाना चाहते हैं तो इलेवेंथ और ट्वेल्थ की तमिलनाडु बोर्ड की स्टेट बुक्स। और आपको इसको सिर्फ वन रीडिंग नहीं करनी है, एक बार आप पहले एनसीईआरटी पढ़ेंगे, उसमें जो भी चीजें आपको इंपॉर्टेंट लग रही हैं, समझ में आ रही हैं, आप उसको अंडरलाइन करेंगे और दूसरी रीडिंग में आप वो जो अंडरलाइन की हुई चीजें हैं या फिर जो आपने हाईलाइट की हैं सिर्फ उन्हीं को पढ़ेंगे। और तीसरी रीडिंग में आप उनके शॉर्ट नोट्स बनाएंगे, यानी जो एक चैप्टर आपकी एनसीईआरटी में दिया है उसके शॉर्ट नोट्स एक या दो पेज में खत्म हो जाने चाहिए और अगली बार आप उन शॉर्ट नोट्स का ही रिवीजन करेंगे, जिससे आपका बेसिक्स पूरी तरीके से यहां पर तैयार हो जाएगा। बिना एनसीईआरटी के आप सिलेबस को नहीं पढ़ सकते डिटेल में। अगर आपको एक दस मंजिला इमारत बनानी है तो उसकी नींव मजबूत होनी चाहिए। कमजोर नींव के साथ शायद आपकी इमारत खड़ी हो जाए, लेकिन एक साल के अंदर वो इमारत गिर भी जाएगी। दूसरी इंपॉर्टेंट चीज, एक बार जब आप एनसीईआरटी पढ़ लेते हैं तो आपको यहां पर जीएस के जो एडवांस सब्जेक्ट्स हैं, polity, geography, history, economy, science and technology, art and culture, environment and ecology, currentaffairs, उस पर जाना है। अब ये एनसीईआरटी जो है ये आपके जीएस के सब्जेक्ट में 50% सिलेबस ऑटोमेटिकली आपका कवर कर लेती हैं। एग्जाम्पल के तौर पे अगर आप इलेवेंथ क्लास की ज्योग्राफी की एनसीईआरटी पढ़ते हैं तो वो आपको वर्ल्ड फिजिकल ज्योग्राफी का आइडिया देती है। इंडिया में जितनी भी किताबें हैं ना वर्ल्ड फिजिकल ज्योग्राफी की, उसमें से सबसे अच्छी किताब इलेवेंथ क्लास की ज्योग्राफी की एनसीईआरटी है। उस किताब में आपको इतने कंसेप्ट आसान भाषा में मिलेंगे जो किसी आपको नोट्स में या फिर किसी एडवांस बुक में भी नहीं देखने को मिलते हैं, क्योंकि वो एनसीईआरटी आपके कंसेप्ट्स और फैक्ट्स दोनों कवर कर देती है। So IAS Origin is coming up with the new UPSC GS batch, जिसमें आपको लाइव क्लासेस, रिकॉर्डेड लेक्चर आपको बहुत सारा एक्सेस में मिलेगा, हार्ड कॉपी मटेरियल जो आपके घर तक आपको पहुंचाया जाएगा, डाउट रिजोल्यूशन क्लासेस और टॉपर सेशंस और आंसर राइटिंग जैसे बहुत सारे फीचर्स हैं। सभी फीचर्स को डिटेल में जानने के लिए डिस्क्रिप्शन में जो लिंक दिया गया है उसे क्लिक करिए और IAS Origin के ऑफिशियल नंबर पर कॉन्टैक्ट करिए।
अब जब कोई स्टूडेंट एक बार एनसीईआरटी अच्छे से पढ़ लेता है और जीएस के सब्जेक्ट की तरफ चला जाता है तो कोई भी सब्जेक्ट उठा के डायरेक्ट पढ़ने लगता है। मैंने तो कई स्टूडेंट्स को ऐसा देखा है जो जीएस पेपर 4 से अपनी तैयारी शुरू करते हैं या सीधा इंटरनेशनल रिलेशन पढ़ना शुरू कर देते हैं। जीएस के सब्जेक्ट्स में जो 18 मॉड्यूल्स आप लोगों को पढ़ने होते हैं उसमें एक पैटर्न है। अगर आपने कभी नोटिस किया हो तो जीएस के जो सब्जेक्ट्स हैं वो कजिन सब्जेक्ट्स कहलाते हैं। एग्जाम्पल के तौर पे अगर आप आज की तारीख में इंटरनेशनल रिलेशन पढ़ रहे हैं और करंट टॉपिक चल रहा है कि रशिया और यूक्रेन के बीच में वॉर चल रहा है या फिर इजराइल और पैलेस्टाइन के बीच में वॉर चल रहा है, आप डायरेक्ट इस टॉपिक को समझ नहीं सकते, आप इंटरनेशनल रिलेशन समझ नहीं सकते जब तक आपने वर्ल्ड हिस्ट्री ना पढ़ी हो। अगर इजराइल और पैलेस्टाइन के झगड़े को समझना है तो आपकी कहानी 2019 या 20 से नहीं 78 एडी से शुरू होनी चाहिए, जब रोमन एम्पायर ने इजराइल के सेकेंड हराल्ड टेम्पल को तोड़ा था। और अगर आप वहां से इजराइल और जूइश की कहानी समझते हैं तो आज आपको सारा का सारा मैटर बहुत अच्छे से समझ में आता है। रशिया यूक्रेन को क्यों अपने अंडर लेना चाह रहा है, क्यों अटैक कर रहा है, इसकी कहानी 2014-2015 से शुरू नहीं हुई है, इसकी कहानी एक्चुअली में 1945 से शुरू हुई है, जब सेकेंड वर्ल्ड वॉर खत्म हुआ था और कोल्ड वॉर चालू हुआ था और यूएसए ने यूएसएसआर को 15 अलग-अलग देशों में तोड़ दिया था और रशिया उसमें से सबसे बड़ा एक देश निकला था। तो अगर आप इंटरनेशनल रिलेशन पढ़ना चाहते हैं तो उसके लिए पहले आपको वर्ल्ड हिस्ट्री समझनी पड़ेगी, क्योंकि ये दोनों आपस में कजिन सब्जेक्ट्स हैं। आज हम लोग जीएस पेपर 2 में, जीएस पेपर 1 में इंडियन सोसाइटी में वुमेन एम्पावरमेंट की बात करते हैं, वुमेन डिस्क्रिमिनेशन की बात करते हैं। अब वुमेन एम्पावरमेंट इतना ज्यादा जरूरी क्यों है? क्योंकि डिस्क्रिमिनेशन हुआ है, लेकिन इस डिस्क्रिमिनेशन की कहानी को पहले आपको समझना पड़ेगा। यानी इंडियन सोसाइटी को बेहतर तरीके से समझने के लिए आपको पहले एंशिएंट हिस्ट्री पढ़नी पड़ेगी, क्योंकि इंडस वैली सिविलाइजेशन में तो जेंडर डिस्क्रिमिनेशन नहीं देखा हमने, या फिर 1500 से 1000 बीसी में जो आपका प्री वैदिक पीरियड था उसमें जेंडर डिस्क्रिमिनेशन तो नहीं देखा हमने। विमेन डिस्क्रिमिनेशन इंडिया में 1000 बीसी के बाद यानी लेटर वैदिक पीरियड से शुरू हुआ है और वो डिस्क्रिमिनेशन मॉडर्न इंडियन हिस्ट्री तक चलता ही रहता है। इसीलिए 1950 में जब कॉन्स्टिट्यूशन इंप्लीमेंट हुआ तो सभी को इक्वल राइट्स दिए गए और इसीलिए आज वुमेन एम्पावरमेंट हमारे लिए बहुत ज्यादा जरूरी है। तो आपको इंडियन सोसाइटी तब तक समझ में नहीं आएगी जब तक आपको एंशिएंट हिस्ट्री की कंसेप्ट क्लियर नहीं होंगे। या फिर अगर आपको गवर्नेंस पढ़नी है तो पहले उसके लिए आपको पॉलिटी समझना पड़ेगा, और अगर ज्योग्राफी आपका स्ट्रांग है तो एनवायरमेंट एंड इकोलॉजी आपके लिए इजी हो जाता है, और एनवायरमेंट एंड इकोलॉजी और ज्योग्राफी अगर स्ट्रांग है तो डिजास्टर मैनेजमेंट जीएस पेपर 3 में आपके लिए इजी हो जाता है। तो किसी भी सब्जेक्ट को रैंडमली उठा के नहीं पढ़ना है, उसकी भी एक क्रोनोलॉजी होती है कजिन सब्जेक्ट्स की। IAS Origin में जब भी ऑनलाइन क्लासेस चलती हैं हम बच्चों को ये समझाते हैं कि आपको रैंडम सब्जेक्ट कभी नहीं पढ़ना है, आपको क्रोनोलॉजी फॉलो करनी है। इससे आपका सिलेबस जल्दी भी क्लियर होता है, डिटेल में भी क्लियर होता है और कंसेप्ट्स आपको पहली दूसरी बार में ही समझ में आ जाते हैं।
अब इन जीएस और एनसीईआरटी के बाद हम लोग सबसे बड़ी चीज पे आते हैं, that is our current affair. Current affairs के लिए देखिए सबसे ज्यादा जरूरी न्यूज़पेपर है। आपको न्यूज़पेपर पढ़ना सीखना पड़ेगा। I completely agree to this fact कि जब आप द हिंदू और इंडियन एक्सप्रेस अपने सामने रखते हो तो शुरू के 15-20 दिन तो हवा भी नहीं लगती, सारी की सारी चीजें आपके ऊपर से चली जाती हैं। लेकिन करंट अफेयर्स आपको एकदम से पढ़ने शुरू नहीं कर देने हैं। आपको जीडीपी और जीएनपी आपने एनसीईआरटी में समझी नहीं है, लेकिन फिस्कल डेफिसिट आप करंट अफेयर्स में पढ़ रहे हैं, ऑब्वियसली आपको समझ में नहीं आएगा। गली क्रिकेट अगर आपने नहीं खेला है तो ईडन गार्डन में जाके जसप्रीत बुमराह की बॉल पे आप छक्का नहीं मार सकते हो। This is very common sense. तो करंट अफेयर्स आपको पढ़ने शुरू करने हैं, लेकिन जब थोड़े से आपके जीएस और एनसीईआरटी के कंसेप्ट क्लियर हो जाए शुरू के एक डेढ़ महीने में, उसके बाद अब ज्यादातर बच्चों का यह डाउट होता है कि सर हम लोगों को तो न्यूज़पेपर पढ़ते कैसे हैं यही समझ में नहीं आता। IAS Origin में भी बहुत सारे बच्चों को यही डाउट होता है। तो हम लिटरली उन्हें मेंटर्स के थ्रू, फैकल्टी के थ्रू उनके वन टू वन मेंटरशिप करवाते हैं और उनको लिटरली न्यूज़पेपर पढ़ना सिखाते हैं और उनको यह बताया जाता है डिटेल में कि जैसे अगर आपके साइंस एंड टेक्नोलॉजी के आपको करंट अफेयर कवर करने हैं तो आपको थर्सडे का न्यूज़पेपर पढ़ना पड़ेगा, संडे का न्यूज़पेपर कभी मिस मत करना द हिंदू का, क्योंकि उसमें जो सप्लीमेंट्री आती है वो आर्ट एंड कल्चर के लिए बहुत ज्यादा इंपॉर्टेंट होती है। या फिर अगर पॉलिटी और गवर्नेंस अगर आपको देखनी है तो मंडे का न्यूज़पेपर उसमें बहुत ज्यादा इंपॉर्टेंट है। इंटरनेशनल रिलेशंस की जो न्यूज है वो आपको वेंसडे को देखने को मिलेगी। ज्यादातर इंटरनेशनल ऑर्गेनाइजेशन जो वीकली मीटिंग्स करती हैं, इंडिया के टाइम स्लॉट के हिसाब से मंडे इवनिंग को उनकी मीटिंग होती है, ट्यूसडे तक सारी की सारी खबर इंडिया और बाकी देशों में पहुंचती है और वेंसडे में वो न्यूज़पेपर में छपती है। ये जो चीजें हैं, ये जो डेप्थ एनालिसिस है, ये न्यूज़पेपर से ही आपको देखने को मिलेगा। और अगर आपको न्यूज़पेपर पढ़ने में किसी भी तरीके की दिक्कत है, there is no problem, we are here for you. हम आपको सिखाएँगे कि यहां पर न्यूज़पेपर आपको किस तरीके से पढ़ाया जाता है। नोट्स अपडेशन आपको न्यूज़पेपर से ही करने हैं। जब स्टूडेंट्स नोट्स बनाते हैं तो एक 200-300 पेज की नोटबुक ले आते हैं और उसमें नोट्स बनाना शुरू कर देते हैं। आपको लूज पेपर्स में, खुले हुए कागजों में अपने नोट्स बनाने, जैसे वो फोटोकॉपी के कागज नहीं आते बंडल में, उसमें, ताकि अगर जैसे आप इंटरनेशनल रिलेशन के नोट्स बना रहे हो, अब इंटरनेशनल रिलेशन के नोट्स कभी कंस्टेंट तो हो नहीं सकते, हर 15-20 दिन एक महीने में कोई ना कोई एक नई चीज होती है करंट अफेयर्स में जिसकी वजह से आईआर के आपके नोट्स चेंज हो जाते हैं। तो आप the Hindu, Indian Express, international relation वहां से पढ़ेंगे तो एक नए पेपर पे करंट अफेयर्स की जो इंटरनेशनल रिलेशन की नई अपडेशन है उसको उस पेपर पे ऐड करेंगे और आपके जो पारंपरिक ट्रेडिशनल नोट्स है उसमें आप उसको ऐड करते जाएँगे। तो नोट्स अपडेशन इससे बहुत ज्यादा जरूरी है। तो अगर आप न्यूज़पेपर फॉलो करते हैं, ऑटोमेटिकली आपका इंटरेस्ट धीरे-धीरे गवर्नमेंट वेबसाइट पे भी आने लगेगा, क्योंकि गवर्नमेंट वेबसाइट भी बहुत ज्यादा एक इंपॉर्टेंट सोर्स होता है करंट अफेयर का। अब द हिंदू के एडिटोरियल एडिटर जो है उनको तो नहीं पता है ना कि यूनाइटेड नेशन में क्या बात हो रही है या होम मिनिस्टर हमारे क्या, अ, डिसीजन लेने वाले हैं। पहले तो गवर्नमेंट पब्लिक प्लेटफॉर्म पे वो चीज लाती है अपनी वेबसाइट पे, वहां से ये न्यूज़पेपर के एडिटर्स पढ़ते हैं और फिर न्यूज फ्रेम करते हैं।
तो करंट अफेयर्स एक्चुअली में बहुत ज्यादा इंपॉर्टेंट है, आप इसको इग्नोर नहीं कर सकते हो। If you want help we are here. अब इसके अलावा एआरसी रिपोर्ट्स को लोग इग्नोर कर देते हैं। अगर पॉलिटी या गवर्नेंस के करंट अफेयर्स आपको सबसे स्पेसिफिक तरीके से करने हैं तो एआरसी रिपोर्ट्स का जो बेसिकली मॉड्यूल है हर साल पार्लियामेंट में पेश होता है, you need to follow it. वहीं बात करते हैं हम लोग आंसर राइटिंग की। सबसे ज्यादा अंडररेटेड चीज है ये। सारे स्टूडेंट्स को पता होता है कि आंसर राइटिंग करनी बहुत ज्यादा जरूरी है, लेकिन फिर भी आंसर राइटिंग करते नहीं है। क्यों? क्योंकि डर लगता है। डर लगेगा ही, क्योंकि आप पहले दिन से आंसर राइटिंग करना शुरू कर देते हैं। अगर आपके दिमाग में कंटेंट है ही नहीं तो आप लिखेंगे क्या? पहले कम से कम एनसीईआरटीज अपनी कंप्लीट करिए, जीएस के आप एक दो सब्जेक्ट्स कंप्लीट करिए, अपने दिमाग में कंटेंट भरिए, चीजों को समझने की कोशिश करिए, फिर आंसर राइटिंग को शुरू करिए। और पहली बार में ही आपको बहुत ज्यादा टफ क्वेश्चन नहीं लेने, बहुत आसान से क्वेश्चन लेने। जैसे आपने एनसीईआरटी पॉलिटी पढ़ ली तो उसमें बस इतना लिख दो ना कि लोकसभा का इलेक्शन कैसे होता है, 50 वर्ड्स में लिख लो। प्रेसिडेंट का इलेक्शन इंडिया में कैसे होता है, 150 वर्ड्स में लिख लो। सुप्रीम कोर्ट के जज का अपॉइंटमेंट किस तरीके से होता है, 250 वर्ड्स में लिख लो। आपको इजी क्वेश्चन से आंसर लिखना शुरू करना है, उससे आपका कॉन्फिडेंस बढ़ता है। और आंसर राइटिंग एक ऐसी चीज है जो आप एक या दो दिन में नहीं सीखोगे, आपको कंसिस्टेंट रहना पड़ेगा। पांच पांच छह छह महीने तक आपको कंटिन्यूसली आंसर राइटिंग करनी पड़ेगी, तभी आप अबव एवरेज लेवल पे आ पाओगे। आंसर राइटिंग करने का तरीका कई बार लोगों का गलत हो जाता है। अब जैसे लोग आंसर राइटिंग कर रहे हैं तो सिर्फ पैराग्राफ में लिख रहे हैं, सिर्फ पैराग्राफ में नहीं लिखना है, बुलेट पॉइंट्स ऐड करिए, साइड हेडिंग्स उसमें ऐड करिए। ज्योग्राफी का या फिर साइंस का अगर आप आंसर लिख रहे हो तो उसमें डायग्राम्स ऐड होने चाहिए, लेकिन governance, history, polity, art and culture में तो कोई डायग्राम होते नहीं है, तो उसमें माइंड मैप्स को आपको ऐड करना है ताकि आप कम जगह में कम शब्दों में ज्यादा बेहतर तरीके से अपने आंसर्स को लिखा पाए, वहां पर दिखा पाए सामने वाले को। यहां पर आंसर राइटिंग से लेकर बहुत सारी कंफ्यूजन है कि best of the best question कहां से लाएं। UPSC के प्रीवियस ईयर क्वेश्चन पेपर जो है उनको टारगेट करिए। एक बार जब आपने 3-4 महीने तक आंसर राइटिंग कर ली है और आपको UPSC के लेवल के पीवाईक्यू सॉल्व करने हैं, तो UPSC कैसे क्वेश्चन देता है मेंस एग्जामिनेशन में, ये UPSC से बेटर कोई नहीं बता सकता। आप गूगल पे जाइए, UPSC के पीवाईक्यूज को सर्च करिए और आपको पिछले 40-50 साल के जो क्वेश्चंस हैं वो देखने को मिलेंगे। जब आप अबव एवरेज लेवल पे चले जाते हैं तो उन क्वेश्चंस को सॉल्व करने की कोशिश करिए, क्योंकि रिमेंबर, अगर आप हर सब्जेक्ट में बेहतरीन है, आपको हर कंसेप्ट आता है, आपको हर टॉपिक आता है, हर फैक्ट आता है, लेकिन अगर आप उसको आंसर राइटिंग में पेपर पे लिख नहीं सकते हो, आपका सिलेक्शन नहीं होगा। ये मैं आपको लिख के देता हूं। प्लस आपको यहां पर इस एग्जामिनेशन पे सीरियस होना पड़ेगा। आपको पता रहना चाहिए कि आंसर राइटिंग आपके लिए ऑक्सीजन की तरह है। अगर आपने एक भी दिन मिस कर दी, एक भी घंटा, एक भी मिनट मिस कर दिया, यू विल एक्चुअली डाई। लेकिन अब दूसरी दिक्कत ये आती है कि सर आंसर राइटिंग शुरू तो कर दें, लेकिन यहां पर बताएगा कौन कि किस तरीके से आंसर राइटिंग करनी है, क्या सही है क्या गलत है, वो गाइडेंस कौन देगा? वो गाइडेंस हम लोग यहां पर प्रोवाइड करवाते हैं आपकी मेंटरशिप में। देखिए, प्रॉपर गाइडेंस इस एग्जामिनेशन के लिए बहुत ज्यादा जरूरी है।
सेल्फ स्टडी से ही आपका एग्जाम निकलेगा, ये बात बिल्कुल सही है, लेकिन वो सेल्फ स्टडी आपकी सही रास्ते पर जा रही है कि नहीं, आपको जो मेंटर मिला हुआ है, आपने जिस व्यक्ति को अपना मेंटर चुना है वो आपकी मेहनत कम कर रहा है कि नहीं, क्या वो मेंटर आपको ये बता रहा है कि आपको क्या पढ़ना है, क्या नहीं पढ़ना है, कैसे पढ़ना है, क्यों नहीं पढ़ना है, कब पढ़ना है? क्या वो मेंटर आपको आपकी personal daily activity time table के हिसाब से आपको एक टाइम टेबल बना के दे रहा है कि आपको सुबह ये पढ़ना है, शाम को ये पढ़ना है, दोपहर को ये पढ़ना है, इतने दिन बाद ये टेस्ट देना है, इतने दिन बाद ये करना है? क्या वो मेंटर डेली आपको अपडेट ले रहा है आपसे? नहीं ले रहा है। तो यानी कि आपको मेंटरिंग की जरूरत पड़ती है। वो आपकी UPSC की जर्नी को देखो सक्सेसफुल नहीं बना देगा, क्योंकि जर्नी तो आप ही को सक्सेसफुल बनानी है, लेकिन आपकी UPSC की जर्नी को 50% वो आसान बना देता है। और उसमें जरूरत पड़ती है वन टू वन मेंटरशिप की, पर्सनल मेंटरशिप की। यहां पर हमारी IAS Origin की लाइव क्लास में पता नहीं कितने स्टूडेंट्स थे जो इसी चीज की शिकायत करते रहते थे कि सर पढ़ना है, मैम हमें ये पढ़ना है, लेकिन सर और मैम हमें ये नहीं समझ में आ रहा है कि हम कौन सा सब्जेक्ट कैसे पढ़ें। हमने उन-, हमने उनकी डेली एक्टिविटी पूछी, सुबह कितने बजे उठते हो, नाश्ता कितने बजे करते हो, कॉलेज कितने बजे जाते हो, ऑफिस कितने बजे जाते हो, दोस्तों से कितने बजे मिलते हो, सोते कितने बजे हो, खाने में क्या खाते हो, दोपहर को खाने के बाद सोते हो क्या। उनकी सारी डेली एक्टिविटी को स्कैन किया और उनके हिसाब से हर बच्चे का अलग-अलग पर्सनल टाइम टेबल हमने बनवाया। या फिर मान लीजिए कि अगर फैकल्टी ने आपको पढ़ा दिया, यहां पर मान लीजिए कि ये ऑनलाइन क्लास चल रही है और मैंने आपको यहां पर पढ़ा दिया, आपके डाउट्स होंगे तो मैं तो आपके डाउट सॉल्व करूंगा ही, लेकिन अगर आप कल के दिन रिवीजन कर रहे हैं और आपको डाउट आया और आपके पास कोई है नहीं, तो you should have that particular mentor जिससे आप फोन पे बात कर सको, जिससे आप वीडियो कॉल पे बात कर सको, या फिर आप फैकल्टी को बोल सको कि मेरी फैकल्टी से फोन पे बात करा दीजिए, जो उन्होंने क्लास में पढ़ाया था उस वक्त समझ में आया लेकिन आज मुझे कंफ्यूजन हो चुका है। तो आपका फैकल्टी से भी तो डायरेक्ट कॉन्टैक्ट होना चाहिए, मेंटर से भी तो आपका डायरेक्ट कॉन्टैक्ट होना चाहिए, क्योंकि ये सिर्फ एक साल का सिलेबस नहीं है, ये आपके पूरे के पूरे करियर का सवाल है। इस तरीके की मेंटरशिप जो प्रोग्राम है इसी प्लेटफॉर्म पर अवेलेबल है। अब यहां पर एक और चीज समझने की कोशिश करिए कि टाइम आपका यहां पर सबसे ज्यादा बचता है मेंटर की वजह से। अब मेंटर भी आपको दूसरी चीजों के लिए फोर्स करता है। एग्जाम्पल के तौर पे मेंटर आपको फोर्स करता है आपके रिवीजन के लिए। देखो रिवीजन इज द की। आप कितने भी घंटे पढ़ लो लेकिन आपको वो चीज बार-बार पढ़नी पड़ेगी। स्वामी विवेकानंद ना आप है ना मैं हूं कि हम लोगों ने कोई एक बार चीज पढ़ ली तो जिंदगी भर के लिए हमारे दिमाग में रह गई। नहीं, हम लोग स्वामी विवेकानंद के 1% भी नहीं है। तो हमें बेसिकली उस चीज को बार-बार पढ़ना पड़ेगा। साइकोलॉजी ऑप्शनल जो होता है UPSC में, उसमें बेसिकली एक यूनिट होती है ब्रेन मेमोरी। उसमें समझने की कोशिश करते हैं क्या होता है। जब भी कोई आप चीज पढ़ते हैं, कोई भी आप चैप्टर पढ़ते हैं, तो आपको विद इन 24 आवर उसको क्या करना पड़ता है, रिवाइज करना पड़ता है। हमारे ब्रेन, ब्रेन में दो तरीके के सेल्स होते हैं, एक टेम्पररी सेल्स होते हैं और एक परमानेंट सेल्स होते हैं। जो टेम्पररी सेल्स होते हैं ना, हर 24 आवर्स में वो डिस्ट्रॉय होते रहते हैं और नए सेल्स आते रहते हैं। वो जब भी आप कोई पहली बार कोई चीज पढ़ते हो तो वो बेसिकली क्या है कि आपके टेम्परेरी सेल में चला जाता है। इससे पहले कि वो डिस्ट्रॉय हो, आपको उस मेमोरी को, उस नॉलेज को, उस डेटा को अपने परमानेंट सेल में ट्रांसफर करना पड़ता है। ये प्योर साइकोलॉजी है, ये प्योर मेडिकल साइंस है। 24 आवर्स में आपको उसको रिवाइज करना पड़ेगा, उसके बाद 3 दिनों के बाद आपको उसका एक और रिवीजन करना पड़ेगा, उसके बाद 7 दिनों के बाद आपको उसका एक और रिवीजन करना पड़ेगा, 15 डेज के बाद फिर से एक रिवीजन करना है, 30 डेज के बाद फिर से एक रिवीजन करना है, और फाइनली 6 मंथ्स के बाद आपको उसका लास्ट रिवीजन करना है। ये साइकिल अगर आपने कंप्लीट कर ली और 10 साल बाद भी अगर आप अपना पन्ना खोलोगे ना कॉपी का, 10 सेकंड के अंदर आपको सारी की सारी चीजें याद आ जाएंगी। लेकिन अब प्रॉब्लम यहां पर आती है कि सर मैंने आज ये पढ़ा है तो मुझे इसको 24 घंटे में, 3 दिन में, 7 दिन में, 15 दिन में, 30 दिन में, 6 महीने में पढ़ना है, ऐसे में तो मेरे दूसरे सब्जेक्ट्स छूट सकते हैं, मेरे तो दूसरे टॉपिक छूट जाएंगे। अब मैं तो डेली पढ़ रहा हूं, तो क्या हर टॉपिक के लिए, हर सब्जेक्ट के लिए मुझे क्या ये डेली रिवीजन साइकिल बनानी पड़ेगी? जी हां, आपको बनानी पड़ेगी। But sir we are not capable of it, हमको दूसरे भी तो काम होते हैं। इसीलिए तो मेंटरिंग जरूरी है, क्योंकि ये जो बेसिकली कॉम्प्लिकेटेड चीजें होती है कि आपको क्या, कब, कैसे, क्यों, कितना पढ़ना है, वो आपको आपका मेंटर बताएगा, जो आपको एक प्रॉपर गाइडेंस देगा। आपको बता दिया जाएगा कि ये रास्ता है, इस स्पीड से इतनी देर तक चलना है, फिर ब्रेक लेना है, आगे का और बताएंगे। ये काम आपका मेंटर करता है। It is as simple as that. ठीक है, अब यहां पर रिवीजन जब आप शुरू करते हैं शुरुआती लेवल पे, तो आप सब्जेक्ट के साथ शुरू करते हैं, लेकिन जब आप 3 4 5 महीने पुराने हो जाते हैं इस एग्जामिनेशन प्रिपरेशन में, तो आप प्रो लेवल पे आ जाते हैं और आपको एक चीज समझ में आती है कि सब्जेक्ट वाइज रिवीजन नहीं करना है, टॉपिक वाइज रिवीजन करना है। पहले जब आप पॉलिटी पढ़ रहे हो तो लक्ष्मीकांत लेकर बैठे हैं आप, छह छह सात सात बार आपने पढ़ लिया उसको। देन यू रियलाइज कि बहुत सारे टॉपिक हर सब्जेक्ट में कॉमन है। एग्जाम्पल के तौर पे एनुअल बजट, हमारा यूनियन बजट हर साल निकलता है, तो अब मैं बोलूंगा कि एनुअल बजट किस में आता है, तो आपका ध्यान जाएगा इकोनॉमी में। क्यों? हिस्ट्री में नहीं आता क्या? मॉडर्न इंडियन हिस्ट्री से भी तो बजट हमारा चालू है। उसके बाद वो इकोनॉमी में जाता है जब वो बजट बनता है, फिर वो पॉलिटी में जाता है, आर्टिकल 112 116 में एनुअल फाइनेंशियल स्टेटमेंट, पॉलिटी में वो बजट पास किया जाता है। उसके बाद उसमें वेलफेयर स्कीम्स कितनी है, तो जीएस पेपर 1 और 2 में इंडियन सोसाइटी में आता है वो, और फिर जीएस पेपर 3 में एग्रीकल्चर में भी जाता है वो, जीएस पेपर 4 में एथिक्स में भी जाता है और ऐसे में भी काम आता है वो। तो यानी कि आप जब शुरुआत में रिवीजन करते हो तो you basically revise subject wise, then you realise UPSC is not all about subjects but it is actually about the topics also. तो फिर आप उस टॉपिक वाइज रिवीजन शुरू करते हो। सब्जेक्ट वाइज से टॉपिक वाइज ले जाने का काम आपके लिए कौन करेगा? वो आपका मेंटर, आपकी फैकल्टी आपके लिए करेगी। अब यहां पर बहुत सारे बच्चे सारी की सारी चीजें फॉलो करते हैं, लेकिन कई बार टेस्ट नहीं देते। क्यों नहीं देते? सिंपल सा एक रीजन है, वो टेस्ट देने से डरते हैं। आप भी अगर टेस्ट नहीं दे रहे हो, you are scared of giving the test, क्योंकि आपको पता है कि फेलियर हो जाएगा टेस्ट में, तो कॉन्फिडेंस गिर जाएगा। कॉन्फिडेंस गिरेगा कोई दिक्कत नहीं है, आपके लोग, आपकी फैकल्टी, आपके मेंटर हैं आपका कॉन्फिडेंस बूस्ट अप करने के लिए। टेस्ट आपके लिए रियलिटी चेक होता है। अगर आपके टेस्ट में मार्क्स कम आ रहे हैं तो आपको पता चलेगा कि किन टॉपिक्स और किन सब्जेक्ट पे आपके मार्क्स कम आ रहे हैं, तो आपको उस पर दोबारा ज्यादा मेहनत करनी पड़ेगी, आपको एनालिसिस करने में ज्यादा मदद मिलेगी। इट्स, देखो एक कहावत है ना, it's Better to bleed here than to sweat there. तो जितना खून बहाना है यहां पर बहा लो, बाद में वहां पर पसीने बहाने से कोई फर्क नहीं पड़ने वाला। तो अगर आप अपने प्रीलिम्स का टेस्ट देते हो, आप अपने मेंस का टेस्ट देते हो, उससे एक्चुअली में आपको रियलिटी चेक मिलता है और आपको पता चलता है कि आपको क्या करना है और क्या नहीं करना है। अब जब लोग टेस्ट देते हैं तो लंबे लंबे बड़े बड़े टेस्ट एक साथ दे देते हैं, वो एक्चुअली में प्रॉब्लम क्रिएट करता है। You don't have to do that. आपका एक चैप्टर खत्म हुआ है, एक टॉपिक खत्म हुआ है, उस एक चैप्टर और उस एक टॉपिक पर टेस्ट दे दो। आपका कोई एक चैप्टर खत्म हुआ है, उस पर मेन्स का टेस्ट दे दो, या फिर जैसे धीरे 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 छोटे छोटे मॉड्यूल्स हैं उन पे टेस्ट देते रहो। और जब आपको लगता है कि एक एक टॉपिक पे आपके टेस्ट होते रहे, तब आप एक साथ बड़े टेस्ट दो। टेस्ट खुद में एक बहुत ज्यादा बड़ा रिवीजन मॉड्यूल होता है। जब आप टेस्ट देते हो तो यहां पर आपको पीवाईक्यूज भी देखने होते हैं। पिछले 25 साल के UPSC के प्रीलिम्स के पीवाईक्यू लीजिए, एक स्टेटमेंट है, चार ऑप्शन है, एक सही है, तीन गलत है, सिर्फ सही ऑप्शन पढ़ा और देखा कि ओके रिवीजन हो गया। ऐसा नहीं है, वो जो सही ऑप्शन है वो सही क्यों है उसकी डिटेलिंग आपको देखनी पड़ेगी। जो आपके तीन गलत ऑप्शंस हैं वो तीन गलत ऑप्शन गलत क्यों हैं उसकी आपको डिटेलिंग देखनी पड़ेगी। तो टेस्ट से आपका सिर्फ मार्किंग इंप्रूव नहीं होती, एक्चुअली में आपका रिवीजन भी बहुत बेहतरीन लेवल पे होता है। तो टेस्ट के बिना, रिवीजन के बिना आप कितनी भी पढ़ाई कर लो, ये एग्जामिनेशन आपका क्रैक नहीं होगा। और ये मिथ अपने दिमाग से निकाल दो कि UPSC अपने प्रीलिम्स और मेंस के कभी पीवाईक्यूज जो है वो रिपीट नहीं करता। एक बार 25-30 साल के पीवाईक्यू जाके देखो तो सही। हम भी अपने स्टूडेंट्स को IAS Origin की ऑनलाइन क्लास में रेगुलर पीवाईक्यूज हम लोग प्रोवाइड कराते हैं लाइव क्लास के बीच में। आज मेरा प्रेसिडेंट का टॉपिक हुआ, प्रेसिडेंट के 15 क्वेश्चन मैं उनको दिखाऊंगा और मैं बोलूंगा देखो सेम क्वेश्चन है, 2005 में आया था, 2012 में आया था, 2017 में आया था, 2022 में आया था, 2024 में रिपीट होगा, लिख के ले लो। तो पीवाईक्यूज रिपीट होते हैं। UPSC के पास जो सिलेबस है वो अनलिमिटेड थोड़ी ना है यार। इतनी सी लक्ष्मीकांत की बुक है, कितने ही सवाल पूछ लोगे उसमें से, कुछ ना कुछ तो रिपीट होगा ना। 1857 का इंडिपेंडेंस का वॉर है, कितने ही नए नए सवाल पूछ लोगे उसमें। एक टाइम आएगा जब UPSC की लिमिट खत्म हो जाती है, वो रिपीट करता है क्वेश्चन। आप एनालिसिस करिए, आपको वो देखने को मिलेगा रिपीटेड क्वेश्चन। नहीं कर पा रहे हैं हमसे पूछिए, हम आपको बताएंगे किस तरीके से वो रिपीट कर रहे हैं क्वेश्चन को। चलिए अब इसके बाद एक और चीज, कंसिस्टेंसी यहां पर बहुत ज्यादा जरूरी है। देखो ये एग्जामिनेशन ना स्ट्रैटेजी, पढ़ाई सब कुछ मांगता है, लेकिन टेम्परामेंट मांगता है। टेम्परामेंट का मतलब सेल्फ कॉन्फिडेंस। आपने बहुत सारे बच्चों को देखा होगा एक साल तक एग्जामिनेशन की प्रिपरेशन करते हैं, प्रीलिम से एक महीना पहले कहते हैं यार इस साल देने का मन नहीं है, मैं अगले साल दूंगा। क्यों? टेम्परामेंट की कमी है उसमें। क्यों है टेम्परामेंट की कमी उसमें? क्योंकि उसने अच्छे से पढ़ाई नहीं की है, वो कॉन्फिडेंट नहीं है, उसने टेस्ट सीरीज ज्वाइन नहीं की थी, उसने रिविजन नहीं किया था, उससे मेंटर, उसने मेंटर से प्रॉपर गाइडेंस नहीं लिया था, इसलिए उसको ये फील आ रहा है कि शायद I am not prepared. You will never be prepared for UPSC. अगर तुम 10 साल भी तैयारी करोगे ना, 11वें साल भी तुमको लगेगा यार शायद कुछ प्रिपेयर नहीं किया। Just go for it. मेरा एक दोस्त था, उसका सपना था सुपर बाइक खरीदने का, तो उसने ना एक बार बारह-अठारह लाख रुपए की ना कोई एक सुपर बाइक खरीद ली, लेकिन तीन महीने से उसके गराज में रखी हुई थी वो बाइक। फिर मैं एक दिन उसके घर गया और मैंने बोला भाई यार ये तू बाइक तीन महीने से तेरी गराज में रखी, तू इसको सड़क पे क्यों नहीं निकाल रहा, तेरा सपना था ये। तो उसने बोला हाँ भाई सपना तो पूरा हो गया, लेकिन मेरे दोस्त ने कहा कि मैं उस दिन अपनी सुपर बाइक को सड़क पे निकालूँगा जिस दिन शहर के सारे ट्रैफिक सिग्नल जो हैं वो ग्रीन होंगे। अब ये कितनी बेवकूफी वाली बात है, गराज में बैठे बैठे कैसे पता चलेगा कि ट्रैफिक सिग्नल ग्रीन है कि रेड है? बाइक निकाल तो सही, सड़क पे उतार तो सही, बाइक स्टार्ट करके अगले ट्रैफिक सिग्नल तक जा तो सही, क्या पता जैसे जैसे हर सिग्नल पे पहुँचता जाए हर लाइट जो है वो ग्रीन मिलती जाए और रास्ता पहली बार में ही क्लियर हो जाए। So you need to have the guts. ज्यादा से ज्यादा क्या होगा, किसी एक ट्रैफिक सिग्नल पे रेड लाइट मिल जाएगी, कोई दिक्कत नहीं, बाइक वापस ला लेंगे, अगले दिन गराज से फिर निकालेंगे। Just go for it, just do it. देखो वो बोलते हैं ना कि अधूरा सपना जो है वो टूटे हुए सपने से ज्यादा तकलीफ देता है, वो टेम्परामेंट की कमी की वजह से होता है। इफ यू आर प्रिपेयर्ड, आपके टेम्परामेंट को बरकरार रखने की, मजबूत रखने की, आपको मोटिवेट करने की, पढ़ाने की, मेंटरशिप की, गाइडेंस की, नोट्स की, आंसर राइटिंग की, करंट अफेयर्स की, ऑप्शनल की जिम्मेदारी हमारी है, बट उसके लिए आपको प्रिपेयर्ड होना पड़ेगा। प्लस यहां पर आपको करेक्ट कंटेंट की जरूरत होती है। कई बार लोग कई नोट्स ले लेते हैं, बुक्स ले लेते हैं, किसी से पढ़ लेते हैं। कई बार ऐसा होता है कि सामने वाले ने गलत पढ़ा दिया, मुझे ही गलत समझ में आ गया, अब वो कंसेप्ट मेरे अंदर गलत दिमाग में बैठा हुआ है, या फिर गलत बुक पढ़ दी, गलत कंटेंट पढ़ लिया। सही कंटेंट जरूरी है, उसके लिए आपको देखना पड़ेगा, चुनना पड़ेगा, सेलेक्ट लेना पड़ेगा। उसके लिए डेमो क्लासेस जरूरी होती हैं, जहां पर आपको, आप डेमो क्लासेस लीजिए, सामने वाले फैकल्टी को आप जज करिए और ये देखिए, तीन दिन तक जज करो उसको, तीन दिन तक उसकी डेमो क्लास लो। अगर आपको लगता है कि हाँ ये बंदा सही पढ़ा रहा है तो डेमो क्लास के बाद एडमिशन लो। जो फैकल्टी आपको बोल रही है नहीं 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 we don't give demo class, अरे क्यों डेमो क्लास नहीं भाई, आपको दो लाख रुपए, ढाई लाख रुपए, पता नहीं लाखों रुपए खर्च कर रहे हैं हम, तो एटलीस्ट अगर जब किसी पे ट्रस्ट कर रहे हो, पैसे दे रहे हो ना, तो पहले उसका ना, उसको अपना ट्रस्ट जीतने दो, उसको टेस्ट कर लो, जज कर लो, फिर उस पर भरोसा करो। नेक्स्ट चीज जो बहुत ज्यादा इंपॉर्टेंट है, सब लोग यहां पर ये देखते बोलते हैं कि भाई कंपटीशन बहुत ज्यादा है, हंड्रेड परसेंट कंपटीशन बहुत ज्यादा है, लेकिन कितना कंपटीशन है ये एक्चुअली गलतफहमी में है सभी लोग। सब लोग बोलते हैं बारह पंद्रह लाख लोग हर साल एग्जाम देते हैं, ऐसा नहीं है यार, बारह पंद्रह लाख लोग फॉर्म भरते हैं। हॉल टिकट डाउनलोड करने के लिए ना पांच लाख लोग जाते हैं और प्रीलिम्स के एग्जामिनेशन के दिन ना डेढ़ दो लाख पहुंचते हैं, और उन डेढ़ दो लाख में भी ना फिफ्टी परसेंट ऐसे बच्चे होते हैं जो बस एक्सपीरियंस के लिए चले गए हैं। एक लाख से भी कम बच्चे हैं, एक लाख से भी कम बच्चे हैं जो थोड़ा सीरियसली पढ़ाई करके जाते हैं, उसमें से भी पोस्ट के हिसाब से पंद्रह हजार लोग प्रीलिम्स क्लियर करते हैं। तो यहां पर आपका नब्बे हजार एक लाख लोगों से कंपटीशन है, वो भी टॉप फिफ्टीन थाउजेंड में आने से, आने के लिए। बारह पंद्रह लाख लोगों से कंपटीशन नहीं है, इस मिथ को दूर कर दो प्लीज।
अब यहां पर सभी लोग बोलते हैं सर दिल्ली जाने की जरूरत तो पड़ती ही है, आ, उसके बिना एग्जाम नहीं निकलेगी। तो क्या दिल्ली जाने वाला हर लड़का आपको आईएएस ऑफिसर बनता हुआ दिखता है क्या? बिल्कुल नहीं। यार 2016 के बाद ना इंटरनेट रिवॉल्यूशन आया है इंडिया में। आप भी अपने अंदर रिवॉल्यूशन लाने की कोशिश करिए। दिल्ली आपका सिलेक्शन नहीं करवाएगा। Proper teaching, proper classes, proper guidance, proper content और प्रॉपर मेंटरशिप, ये आपका सिलेक्शन करवाएगा। जो आपको अपनी फाइनेंशियल स्टेटस के हिसाब से सही लगता है, गो फॉर इट। मैं ये नहीं कह रहा हूं कि यहां जाओगे तो सिलेक्शन होगा, यहां जाओगे तो सिलेक्शन नहीं होगा, वो आप देखो, आपका सिलेक्शन होना चाहिए, ये जरूरी है। कहां से हो रहा है कहां से नहीं हो रहा है ये जरूरी नहीं है। सो सारी चीजें चेक करो, कंटेंट को चेक करो, डेमो क्लासेस लो, मेंटरिंग का demo low, and then if you feel कि हाँ मुझे यहीं अपने घर बैठे बैठे मुझे वो गाइडेंस मिल रही है जिससे मैं इस एग्जामिनेशन को क्रैक कर सकता हूं, जस्ट गो फॉर इट। थोड़ा ट्रस्ट खुद पे भी करो और थोड़ा ट्रस्ट सामने वाले पे भी करो। अब एक और चीज, यहां पर नोट्स बहुत ज्यादा इंपॉर्टेंट होते हैं। कई बार बच्चे क्या करते हैं ना, अपने सीनियर से नोट्स ले लेते हैं, अपने भैया दीदी लोगों से नोट्स ले लेते हैं, या फिर अपने टीचर्स को बोलते हैं सर आप ही अपने नोट्स दे दो। यार खुद के नोट्स बनाओ, सेल्फ मेड नोट्स इंपॉर्टेंट होते हैं, क्योंकि आपको पता रहता है कि आपने कब क्या कैसे पढ़ा था, कहां पर क्या लिखा था। IAS Origin में ऑनलाइन क्लास में हम लोग भी उनको पढ़ाते हैं, नोट्स हम भी उनको प्रोवाइड करते हैं, लेकिन हम उनको मोटिवेट करते हैं कि भाई ये तो मेरे नोट्स है ना, इस नोट से तू क्या सीखा, मेरे को नोट्स बना और सेंड कर मुझे और अपने मेंटर को, और फिर मैं और उन बच्चों के जो इंडिविजुअल मेंटर्स हैं वो बेसिकली क्या है, उन नोट्स को चेक करते हैं और देखते हैं कि बच्चे के क्या कंसेप्ट क्लियर हुए हैं, क्या फैक्ट्स हैं, क्योंकि सेल्फ मेड नोट्स आपको जिंदगी भर याद रहते हैं। मिनिमम नोट्स बनाने हैं, मैक्सिमम रिवीजन करने हैं। डिटेल नोट्स, एक क्लास नोट्स आपके अलग होते हैं, लेकिन आपके पास खुद के लिखे हुए शॉर्ट नोट्स भी होने चाहिए जो आप प्रीलिम से एक हफ्ता पहले रिवाइज करके खत्म कर दो सारी की सारी चीजें। ठीक है, कोई दस किताबों को एक एक बार नहीं पढ़ना है, एक किताब को दस बार पढ़ना है। गवर्नेंस में आपने डायलॉग सुना होगा ना, मिनिमम गवर्नमेंट मैक्सिमम गवर्नेंस, वैसे ही minimum notes maximum revision best result. अब यहां पर एक सबसे बड़ी चीज यह है कि ऑप्शनल कैसे सेलेक्ट करते हैं। बच्चे बहुत कंफ्यूज हैं कि सर ऑप्शनल क्या लें, ये लें, वो लें। देखो सिंपल सी बात है, पांच मिनट में आपके ऑप्शनल की सारी कंफ्यूजन को दूर कर देते हैं, जस्ट फाइव मिनट्स। ऑप्शनल चूज करने के दो तरीके होते हैं, ठीक है ना, मैं बहुत स्पेसिफिकली आपको बता रहा हूं। ऑप्शनल चूज करने के दो तरीके होते हैं। एक होता है UPSC का तरीका, UPSC वे, और एक होता है नॉन UPSC वे, UPSC से बाहर का तरीका। UPSC के तरीके से ऑप्शनल चुनने के आपके पास तीन ऑप्शंस होते हैं गाइस। पहला, अगर आपका कोई ऑलरेडी बैकग्राउंड है किसी सब्जेक्ट में, कि आपने ग्रेजुएशन में हिस्ट्री से ग्रेजुएशन की है, मैकेनिकल इंजीनियरिंग से की है, फिजिक्स से की है, केमिस्ट्री से की है, ज्योग्राफी इकोनॉमी से की है, आपको लग रहा है आपने ग्रेजुएशन पोस्ट ग्रेजुएशन उससे किया, गो फॉर इट। अगर आपको लगता है कि आपका बेस क्लियर है, गो फॉर इट। दूसरी चीज, अगर आपका कोई ऐसा बैकग्राउंड है जो UPSC में ऑप्शन में नहीं है, या फिर मान लो कि आपने तो फिजिक्स से ऑप्शन किया था लेकिन ऑप्शन आप फिजिक्स इसमें नहीं लेना चाह रहे हो क्योंकि ग्रेजुएशन में लेके गलती हो गई या समझ में उतना नहीं आया। दूसरा तरीका फिर यह है आप लोगों का कि आप ये देख लो कि कौन सा ऐसा सब्जेक्ट है जिसका सिलेबस बहुत छोटा है या फिर जिसका सिलेबस बहुत इजी है। अब छोटा सब्जेक्ट फिलोसॉफी ऑप्शन, 40 दिन की क्लासेस होती है, 100-120 घंटे में पूरा ऑप्शन खत्म हो जाता है। या फिर इजी सोशियोलॉजी, सोशियोलॉजी को काफी इजी ऑप्शन माना जाता है, स्कोरिंग भी काफी ज्यादा होता है वो, क्योंकि आसपास की चीजें होती है, सोसाइटी के बारे में पूछा जाता है, है ना, marriage, divorce, adoption, live in relationship, maintenance, women empowerment, vulnerable society, discrimination, etcetera etcetera चीजें। तीसरी चीज ये भी होती है कि कई स्टूडेंट्स ये बोलते हैं कि सर मैं वो ऑप्शन लूँगा जिससे मेरा जो जीएस का सिलेबस है वो सबसे ज्यादा बेसिकली क्या है कि कवर हो जाएगा। स्टूडेंट्स कई बार बोलते हैं सर मैं हिस्ट्री ऑप्शन ले लेता हूं, उससे मेरा बहुत कुछ कवर होगा। हिस्ट्री ऑप्शन लूँगा तो ऑप्शन के 500 भी कवर हो जाएँगे, प्रीलिम्स में जो एंशिएंट, मिडिवल और मॉडर्न इंडियन हिस्ट्री और आर्ट एंड कल्चर आने वाली वो भी कवर हो जाएगा, जीएस पेपर 1 का वर्ल्ड हिस्ट्री भी कवर हो जाएगा, मॉडर्न इंडियन हिस्ट्री भी कवर हो जाएगा, आर्ट एंड कल्चर भी कवर हो जाएगा। ठीक है, गो फॉर इट। लेकिन एक होता है नॉन UPSC वे, और वो तरीका बेस्ट होता है और मैं इसके फेवर में रहता हूं। जिस ऑप्शनल सब्जेक्ट में, जिस जीएस के सब्जेक्ट में आपको सबसे ज्यादा इंटरेस्ट आता है ना, उसको पकड़ लो। आप कौन सा ऑप्शन लोगे ये आपकी जीएस की पढ़ाई डिसाइड करेगी। जीएस में आप 12-15 अलग-अलग सब्जेक्ट पढ़ते हो जो ऑप्शन के लिस्ट में ही होते हैं। जिस सब्जेक्ट में आपको इंटरेस्ट आता है ना, जिसको आप बोलते हो कि भाई इसको तो 6 घंटा बैठ के पढ़ लूँगा मैं, वही तुम्हारा ऑप्शन सब्जेक्ट है। दोस्त तो तुम्हारे बहुत है ना, लेकिन बेस्ट फ्रेंड तो तुम्हारे वो एक ही होता है ना। क्यों? क्योंकि वो एक बंदा जिससे ना तुम्हारी वाइब मैच कर जाती है, एक ऑर्गेनिक बॉन्डिंग क्रिएट हो जाती है। तो 50 दोस्तों में भी एक अपना भाई है। क्यों वो बेस्ट फ्रेंड बना तुम्हारा? क्योंकि उससे वाइब मैच की है। जब तुम जीएस के 10 12 15 सब्जेक्ट पढ़ोगे ना, एक सब्जेक्ट ऐसा रहेगा तुम्हारी पढ़ाई में शुरू के 2-3 महीने में तुम्हें समझ में आ जाएगा इससे वाइब मैच हो रही है मेरी, वो तुम्हारा ऑप्शन है। लेकिन ये जो वाइब मैच हुई है वो सही है कि नहीं है, इसको कैसे जज करना है? इसको जज करने के फिर दो तरीके और हैं। पहला, जो सब्जेक्ट आपको इंटरेस्टिंग लग रहा है उसका सिलेबस थोड़ा सा डिटेल में देख लो, माइक्रो नैनो लेवल पे एक एक टॉपिक देखना है। UPSC में तो आपको दिख ही रहा है वेबसाइट पे, लेकिन भाई उसके माइक्रो नैनो, नैनो लेवल पे जाके गूगल पे देख के किताबों के इंडेक्स से आपको देखना है कि क्या-क्या चीजें इसमें पूछता है। सिलेबस आपको समझ में आया, वेरी गुड। दूसरी चीज करना है, पिछले 40 साल की पीवाईक्यू देखना है। 2024 चल रहा है ना, 1984, 1974 से शुरू कर दो पीवाईक्यू देखना। यार 2-3 दिन तो लगने वाले हैं, जिंदगी भर का सवाल है, इतनी मेहनत तो कर ही सकते हो ना। तो पिछले 40 साल की पीवाईक्यू देख लो उसी ऑप्शन के। अच्छा, उसको ना आंसर में नहीं लिखना है, सॉल्व नहीं करना है, बस क्वेश्चन पढ़ लो।
बिना ऑप्शनल की पढ़ाई किए अगर आपको उसके सिर्फ क्वेश्चन भी समझ में आ रहे हैं ना 50-60%, that is your cup of tea, go for that optional. और अगर किसी भी इसके बाद भी अगर कोई कंफ्यूजन है, we are here for you. हम लोग IAS Origin में हर सैटरडे को, स्पेशली संडेज को हम लोग वर्कशॉप करवाते हैं। उसमें इस तरीके के जो डाउट्स है, सर आपने जो जो बोला था सारा कर लिया लेकिन फिर भी कंफ्यूजन है ऑप्शन में, आओ उस वर्कशॉप में एक दिन, फ्री ऑफ कॉस्ट होती है, तुम्हारे फायदे के लिए। हो सकता है तुम्हारे जो जितने भी डाउट्स हैं यू विल बी हैप्पी, दो साल बाद शायद सिलेक्शन हो जाए तो उस वर्कशॉप को क्रेडिट दे दो तुम लोग। तो यहां पर हम लोग अपने बच्चों के ये भी डाउट सॉल्व करते हैं। अच्छा, अब आपको यहां पर इस वक्त ऑप्शन को लेकर डाउट है, मान लो है, क्यों है? Because you do not have the mentor, you do not have the guidance, you do not have any person with you जो आपको रास्ता दिखा पाए, एक एक चीजों के बारे में छोटी छोटी डिटेल में आपसे डिस्कशन कर पाए। That is missing in your life, that is missing in your career, इसीलिए आपको वो कंफ्यूजन है। I hope you understand what I am trying to say. चलिए, अब इसके अलावा एक सबसे इंपॉर्टेंट वो चीज जिसको भाई पता नहीं स्टूडेंट्स क्यों नहीं पढ़ते, मैं अपनी क्लासेस में इस प्लेटफॉर्म पे मैं बच्चों को बता बता के थक गया, मैंने अपना सर फोड़ लिया कि प्लीज ऐसे राइटिंग करो, ऐसे राइटिंग करो। लोग ऐसे राइटिंग करते नहीं है क्योंकि बोरिंग है वो। अरे यार तुम डांस कंपटीशन में तो आए नहीं थे ना कि UPSC में एकदम मजे ही मजे हो जाएंगे। बोरिंग तो है, I agree to it, boring है, लेकिन ऐसे जो है वो आपका 250 मार्क्स का है ना, दो ऐसे के दो ऐसे आपको लिखने रहते हैं, 125 मार्क्स ईच। पार्ट ए में चार ऑप्शन आते हैं, पार्ट बी में चार ऑप्शन आते हैं, चार में से चार में से एक एक सेलेक्ट करना पड़ता है। हजार बारह सौ शब्दों में आपको सवा सौ सवा सौ नंबर का आपको 125 मार्क्स ईच का ऐसे लिखना रहता है। आपका ऐसे उतना ही इंपॉर्टेंट है जितना आपका ऑप्शनल इंपॉर्टेंट है। आपका ऑप्शनल का पेपर वन ढाई सौ नंबर दे रहा है ना आपको, ऐसे भी आपको ढाई सौ नंबर दे रहा है। जीएस पेपर वन टू थ्री फोर जितना इंपॉर्टेंट है, ऐसे राइटिंग भी उतना ही इंपॉर्टेंट है। लेकिन ऐसे राइटिंग एक बहुत कॉम्प्लिकेटेड आंसर राइटिंग होती है, रिदम बनाना पड़ता है, स्टोरी बनानी पड़ती है, माइंड मैप बनाने पड़ते हैं, क्रोनोलॉजी बनानी पड़ती है, साइड हेडिंग्स बनाने पड़ते हैं, पैराग्राफ बुलेट पॉइंट का मिक्सचर बनाना पड़ता है। उसके लिए आंसर राइटिंग जरूरी है। इतनी सारी जो प्रॉब्लम है ऐसे की आंसर राइटिंग की कैसे सॉल्व होगी? मेंटरशिप से सॉल्व होगी, गाइडेंस से सॉल्व होगी। You are missing on that. Next, CSAT. भाई ये वो चीज है ना जिसने UPSC का कट ऑफ इस साल का 75 नंबर मिला दिया। नो वन कुड बिलीव। जब मैंने अपना पहला प्रीलिम्स क्रैक किया था तो मेरे 118 नंबर आए थे और मुझे लगा था कि मैं तो शायद प्रीलिम्स में टॉपर्स में रहूंगा। 2016 की बात कर रहा हूं मैं, आप जाके चेक कर सकते हैं गूगल पे कितना कट ऑफ था। 116 के आसपास कट ऑफ गया था, क्योंकि उस टाइम पे सीसैट बहुत इजी आता था, आज बहुत टफ हो चुका है। लेकिन लोग सीसैट से डर रहे हैं, क्यों? मैथमेटिक्स से डर रहे हैं। यार सीसैट के थोड़े से कंसेप्ट को समझने की कोशिश करो, मैथ्स से आपको डरने की जरूरत ही नहीं है। 33.3% तो चाहिए ना क्वालिफिकेशन के लिए। 80 क्वेश्चंस आते हैं, 200 मार्क्स का, एक मार्क आपका, एक क्वेश्चन कितने नंबर का है? 2.5 नंबर का है, यानी आपको 27 के आसपास क्वेश्चन आपको सॉल्व करने हैं। आप 2 मिनट अगर सीसैट के पेपर को देखोगे ना, तो जो स्टेटमेंट वाले क्वेश्चंस या फिर जो कंप्रेंशन वाले क्वेश्चन होते हैं ना, वही 30-32 होता है। तो अगर आप कंप्रेंशन और स्टेटमेंट में अच्छे हो ना, तो शायद मैथमेटिक्स और रीजनिंग के सवाल को पढ़ने की भी जरूरत नहीं है, और बिना मैथ्स और रीजनिंग का एक सवाल सॉल्व किए शायद आपका सीसैट निकल जाएगा।
अब ये जो अंदर की चीज है ये आपको नहीं पता, क्यों? क्योंकि आपके पास गाइडेंस नहीं है, प्रॉपर मेंटरशिप नहीं है। सीसेट में एक सेक्शन आता है, मैं तुम्हें बताता हूँ, शायद I don't know, you might be, you guys might be knowing it और नॉट। डिसीजन मेकिंग का एक वो आता था आ, कुछ साल पहले तक एक सेक्शन आता था सीसेट में, एक दो साल में फिर से रिपीट होने वाला है। पूरे के पूरे सीसेट में माइनस मार्किंग होती है। डिसीजन मेकिंग के जो सवाल होते हैं ना उसमें माइनस मार्किंग नहीं होती। एक उसमें सिचुएशन दिए, चार उसमें ऑप्शन दिए, वो डिसीजन मेकिंग आपको करनी रहती थी, उसमें माइनस मार्किंग नहीं होती थी, क्योंकि किसका डिसीजन सही है या गलत है वो उस मोमेंट पे कभी डिसाइड ही नहीं किया जा सकता। लॉन्ग टर्म में पता चलता है दस साल बाद कि मेरा डिसीजन सही लिया था कि मैंने गलत लिया था, जब आप डॉट्स कनेक्ट करते हो। UPSC इस बात को समझती है, इसलिए डिसीजन मेकिंग में माइनस मार्किंग नहीं कराती। अब ये इतनी छोटी सी चीज आपको नहीं पता ना, क्यों? क्योंकि UPSC की नोटिफिकेशन में भी ये चीज नहीं लिखी हुई है। सीसेट का जो मॉड्यूल अलग से UPSC तैयार करती उसमें दिया था पहली बार 2008-9 में UPSC की पहली बार रिपोर्ट आई थी कि 2013 में सीसेट को इंट्रोड्यूस करेंगे। उस रिपोर्ट में यह बात कही गई थी कि डिसीजन मेकिंग में माइनस मार्किंग नहीं होगी। अब वो रिपोर्ट तो आप लोग कहां से पढ़ लोगे? जब 2008 में जब ये रिपोर्ट आई थी, मुश्किल से आप, आप खुद आठ या दस साल के होंगे, तो आपको ये बात क्यों नहीं पता? You do not have the mentor to tell you that. That is the basically problem. तो ये जितनी भी चीजें मैंने आपको बताई हैं कि एनसीईआरटी से शुरू करो, फिर जीएस से करो, जीएस में कैसे पढ़ना है, करंट अफेयर्स पे जाओ, सीसेट का क्या सिनेरियो है, ऑप्शनल कैसे चुनना है, ये सारा का सारा वीडियो आपके लिए इसीलिए है ताकि सारे के सारे कंफ्यूजन जो हैं वो आपके बेसिकली एक बार में दूर हो सकें। अब सबसे ज्यादा बच्चे जो हैं कंफ्यूज करते हैं ऑनलाइन वर्सेस ऑफलाइन। यार देखो, हर तरीके की ना क्लासेस अच्छी होती हैं, हर फैकल्टी अच्छी होती है, every teacher is a good teacher, every mentor is a good mentor, but आपके लिए क्या ज्यादा सही है वो समझो, प्रैक्टिकल प्रॉब्लम पे एनालाइज करो चीजों को। ऑफलाइन क्लास में बैठे हो, 200-300 बच्चे बैठे हैं, डू यू रियली थिंक कि तुम अगर लास्ट बेंच पे बैठे हो और तुम हाथ उठाते हो तो faculty will be basically giving you the time? ऐसा नहीं फैकल्टी आपको टाइम नहीं देना चाहता, बेचारा तीन घंटे बैठ के आपको अकेले में डाउट सॉल्व करना चाहता है, आपके टाइम नहीं है ना उसके पास, उसके पास भी तो प्रैक्टिकल प्रॉब्लम है। लेकिन जब आप ऑनलाइन क्लासेस में आते हो, जैसे हमारे IAS Origin में ऑनलाइन क्लास चलती है, रेस्ट्रिक्शंस हैं हमारे यहाँ, इससे ज्यादा बच्चे नहीं बैठेंगे, not more than twenty, not more than thirty, बहुत ज्यादा हो गया तो थर्टी फाइव फोर्टी। और फिर उनको पर्सनल मेंटरिंग, फैकल्टी से डायरेक्ट कांटेक्ट, मेंटर से वीडियो कॉल जब बच्चा चाहे, मतलब ऑब्वियसली एक लिमिटेड टाइम में, रात को दो बजे देखो सॉल्व नहीं करेंगे हम तुम्हारे डाउट्स। तो जहां पर आपको पर्सनल अटेंशन मिल रही है ना, जहां पर क्लासरूम पे नहीं आप पे ध्यान दिया जा रहा है, go for that particular platform. और एक और चीज, इस एग्जामिनेशन को क्रैक करने के लिए सारी चीजें जो चाहिए होती वो तो मैंने बता दी, लेकिन एक चीज जो जरूरी है वो है सैक्रिफाइस। आपको बहुत सारी अपनी छोटी-छोटी जो सेलिब्रेशंस हैं, ओकेजन्स हैं, थोड़े बहुत पर्सनल लाइफ सैक्रिफाइस करना पड़ता है। जब आपको कहीं एक बहुत बड़ी जमीन पे एक बहुत बड़ा एयरपोर्ट बनाना है ना, तो आसपास की जो छोटी-छोटी झुग्गी झोपड़ियां होती है ना, उनको तोड़ना पड़ता है। इसे कोलैटरल डैमेज कहते हैं, सामूहिक निषेध। ये भी एक सैक्रिफाइस है। झुग्गी झोपड़ियों का सैक्रिफाइस नहीं करोगे ना तो कभी जो एयरपोर्ट है वो बना नहीं पाओगे और करियर की जो फ्लाइट है टेक ऑफ नहीं कर पाएगी। तो this is basically the examination जिसको आप बहुत आसानी से क्रैक कर सकते हो, स्ट्रैटेजी के साथ, मेहनत के साथ, प्रिपरेशंस के साथ, रिविजन्स के साथ, अच्छी टीचिंग के साथ, अच्छे कंटेंट के साथ, प्रॉपर आपका गाइडेंस और मेंटरिंग के साथ। अगर आपको लगता है कि ये जो बेसिकली स्ट्रैटेजी है आपकी सही जा रही है, गो फॉर इट। और अगर आपको लगता है कि यहां पर आपकी स्ट्रैटेजी में थोड़ी बहुत कमियां हैं, खामी है, we are there for you. और अगर आप अपनी इस UPSC Civil Services जर्नी को और आसान बनाना चाहते हो और अपनी एग्जाम प्रिपरेशन को और आसान बनाना चाहते हो, stay tuned with IAS Origin, like, share and subscribe this channel. I will see you in the very next video. Thank you very much.